आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाउ हमें question given है if the points 0,2 1,x and 3,1 are collinear then x का value हमसे पुछा जा रहा है तो 3 points हो A, B, C अगर ये 3 points हो और ये collinear हो तो इनसे कोई भी triangle नहीं form हो सकता है that means हम लोग बोल सकते हैं कि ये triangle से जो भी sorry ये जो coordinates है तीन इनसे जो भी triangle फोर्म हो रहा है उसका area 0 है तो हम लोग यहां से triangle का area निकाल सकते है triangle का area क्या होता है area of triangle ये होता है अगर coordinate given हो 4 3 coordinates अगर हमें given हो x1,y1 x2,y2 and x3,y3 sorry कोमा हो गए है x3,y3 तो area क्या होता है area होता है 1 by 2 times determinant of determinant of x1,x2,x3 y1,y2,y3 और 3rd कोलम में हम लोग दिखते है 1,1,1 so here यहां क्या आ जाएगा हम लोग के पास area equal to 1 by 2 times 0,2 है हम लोग x coordinate लिखेंगे तो 0,1,3 0,1,3 y coordinate है 2,x,1 और एक और लिखेंगे हम लोग 1,1,1 area क्या होना चाहिए 0 यहां से आ जाएगा हम लोग पास इसके अलोग expand करेंगे तो 0 होगा इसके अलोग expand करेंगे तो minus इसके पहले लगेगा minus 2 into 1 into 1 1 minus 3 into 1 3 so अब इसके अलोग तो plus 1 1 into 1 1 minus 3 into x that is 3x this should be equal to 0 this implies that minus 2 into यहां से minus 2 आ जाएगा that is 4 हो जाएगा यह plus 1 minus 3x should be equal to 0 this implies that यहां से क्या आ जा रहा हम लोग के पास 4 plus 1 5 equal to यह इधर जाएगा तो plus हो जाएगा 3x so x equal to यहां से आ गया हम लोग पास 5 by 3 so अगर हम लोग options देखें तो कौन सा option सही हो जाएगा option B is correct Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर